नमस्कार, चुनावी अखाड़ा देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ शिवानी लोहिया। GURUGRAM प्लस एक नई मुहिम लेकर आया है जिसके चलते हम हर वार्ड GURUGRAM और मानेसर के जा रहे हैं और देख रहे हैं कि आखिर इस बार किस तरीके से सत्ता पलटने वाली है, इस बार कौन आने वाला है और कौन जाने वाला है, इस बार कौन किस पर भारी पड़ रहा है और कौन जो है वो हाथ दबा कर अब घर में बैठ गया है। और इसी के चलते फिलहाल जो है हम GURUGRAM के वार्ड नंबर 30 का सर्वे करने के लिए उतरे हैं और इस वक्त हम फिर से भोंडसी गांव में ही मौजूद हैं और यहाँ पर देख रहे हैं कि आखिरकार भोंडसी गांव में, क्योंकि भोंडसी गांव जो है वो बहुत बड़ा है और हाल ही में जो है वो नगर निगम में शामिल हुआ है, वार्ड नंबर 30 में जो है वो शामिल किया गया है। और देख रहे हैं क्योंकि दो साल से लोग इंतजार कर रहे हैं चुनाव का, तो इस बार पहली बार जब पार्षद बनने वाला है वार्ड नंबर तीन से भोंडसी जो है वो पहली बार नगर निगम में आने वाला है, तो कौन किस तरीके से रवैया जो है लोगों का रहने वाला है, वोटर्स जो है वो इस बार क्या सोच रहे हैं। पहले जिन्होंने सरपंची के लिए वोट किया था अब वो पार्षदी के लिए जो है वो वोट कर रहे हैं। जब वो सरपंची के लिए वोट करते थे तब उन्हें अपने ही एक गांव के लोगों को चुनना होता था, लेकिन इस बार कई ऐसे उम्मीदवार हैं जो कि उनके गांव के भी नहीं हैं और ऐसा भी हो सकता है कि उन्हें भी उन्हें वोट करना पड़ जाए। और कई ऐसे हैं जो कि भोंडसी गांव से ही उठ रहे हैं। यही सब जांचने के लिए और परखने के लिए फिलहाल हम जो है यहाँ पर मौजूद है, भोंडसी गांव में मौजूद हैं। आप देख सकते हैं कि फिलहाल जो है यहाँ पर बड़े बुजुर्ग हमारे साथ हैं, महिलाएं जो है, बुजुर्ग महिलाएं हमारे साथ हैं और जो महिलाएं हैं यानी कि 18 साल से 30 साल तक, 40 साल तक की महिलाएं और युवा पीढ़ी जो कि हर देश के अंदर, हर सत्ता के अंदर एक अहम रोल जो है वो फिलहाल निभाती है। तो सबसे पहले सत्ता पीढ़ी से जो युवा पीढ़ी है उसी से बात करेंगे। आप यहाँ पर मौजूद है, पहली बार जो है ऐसा हो रहा है कि आप सरपंच, पहले आप लोग सरपंच ही चुनते थे, लेकिन पहली बार ऐसा हो रहा है कि पार्षद ही चुनना है। तो पार्षद जो है किसको चुनने वाले हैं, किस पर लगता है कि हाँ ये हमारे जो परेशानियां हैं दो साल की वो ख़त्म कर सकता है?
पार्षदी में वैसे तो हम भारत कौशिक को समझते हैं कि वो थोड़ा सा एक ईमानदार आदमी है और कैरेक्टर वाइज भी सही है, तो बेसिकली हम उसको चाहते हैं कि भारत कौशिक को हम निगम पार्षद का उम्मीदवार घोषित करने की कोशिश करेंगे। हमारी तरफ से वोट उसी को जाएगा और वो हमें लगता भी है कि वो एक मेहनती आदमी है। जैसे हमें रोड ये टूटी पड़ी है, सरपंची के टाइम पे कुछ काम हुआ नहीं यहाँ पे, तो अब हम उम्मीद करते हैं कि भारत कौशिक इन कामों को कराएगा और हमारी उम्मीदों पर खरा उतरेगा।
अच्छा, ऐसा क्या कुछ खास है भारत कौशिक के अंदर जो आप लोग जो है भारत कौशिक को सपोर्ट कर रहे हैं?
ईमानदार लड़का है और दूसरा मेहनती भी है। तीसरा उसके ऊपर अभी तक हमने कोई ऐसा ब्लेम सुना नहीं है कि उसके नाम के पीछे कोई ब्लेम लगा हो, तो इस वजह से हमें उम्मीद है कि वो हमारी उम्मीदों पर खरा उतरेगा।
बिल्कुल, उम्मीदों पर खरा उतरने की उम्मीद जो है वो फिलहाल यहाँ पर दिखाई दे रही है। आप किसको सपोर्ट कर रहे हैं?
जी, हम भारत कौशिक को सपोर्ट कर रहे हैं।
अच्छा।
और उसके कुछ कारण हैं हमारे, जिस हिसाब से वो ज़मीन से जुड़े हुए हैं, जिस हिसाब से उन्होंने एजुकेशन सिस्टम को हमेशा से सपोर्ट किया है, तीसरा जिस हिसाब से उन्होंने अपनी खेल भावनाओं से जो युवा पीढ़ी को जिस हिसाब से वो सपोर्ट करते हैं, तो उस हिसाब से एक हमारे अंदर ये भावना बनी हुई है, हमें ये विश्वास है कि आने वाले टाइम में जिस हिसाब का काम वो हमारे लिए कर सकते हैं, तो वो हमें और किसी के अंदर किसी के अंदर ये छवि दिखाई नहीं देती।
बिल्कुल, एक पढ़े लिखे होना और आ, क्योंकि एक क्या कारण इसका ये भी है कि वो भारतीय जनता पार्टी के सिपाही हैं और टिकट के जो है आ, द, एक टिके हुए दावेदार भी हैं।
जिस हिसाब की भारतीय जनता पार्टी को जो छवि बनाई हुई है, वही छवि जो है भारत कौशिक आगे कंटिन्यू करते हैं। जो कि हम आप उनका पूर्व पास देखोगे तो उन्होंने वैसे ही काम ऑलरेडी किए हुए हैं जो कि भारतीय जनता पार्टी सपोर्ट करती है, जिसे वो आगे बढ़ाती है।
तो मतलब अगर टिकट मिले या ना मिले आप लोग भारत कौशिक के साथ?
बिल्कुल जी, जो कि क्योंकि वो तो उनका पर्सनल कैरेक्टर है, जिस हिसाब से उन्होंने खेल भावना को आगे सपोर्ट किया है, जिस हिसाब से उन्होंने बड़े बुजुर्गों का जो है मान सम्मान किया है शुरू से, बचपन से, तो वो तो उनका पर्सनल है।
बिल्कुल,
तो जिस हिसाब का कैरेक्टर उन्होंने बनाया हुआ है, हम उस कैरेक्टर को सपोर्ट करते हैं, उनके मोरल को सपोर्ट करते हैं।
बिल्कुल, एक कैरेक्टर को सपोर्ट करते हैं, यानी कि भरत कौशिक को जो है सपोर्ट करते हैं। और भी तमाम लोग जो है वो यहाँ पर मौजूद है। सर आप ये बताइए कि जैसा कि आ, आप लोग सभी जो है बार बार ये पूछना कि आप किसको सपोर्ट करने हैं ये अननेसेसरी होगा, आप लोग भारत कौशिक को जो है सपोर्ट कर रहे हैं, क्या अगर क्योंकि वो एक पक्के दावेदार जो है वो माने जा रहे हैं भारतीय जनता पार्टी की टिकट के, अगर टिकट नहीं मिलती है तो उसके बाद किस तरीके का रवैया जो है वो आप लोगों का होने वाला है?
हम तो जी भारत कौशिक के साथ हैं और हम तो हमें उम्मीद है कि भाई भारत कौशिक ही हमारी उम्मीदों पे खरा उतरेगा और वही जो है जो इस गांव का विकास करा सकता है और जो वो साफ छवि का उम्मीदवार है और पढ़ा लिखा उम्मीदवार है, तो इसलिए हम चाहते हैं कि भारत कौशिक ही विजयी बने।
विजयी बने बिल्कुल। और क्या कुछ उम्मीदें हैं, कुछ कार्य बताना चाहेंगे? क्योंकि आपकी उम्मीदें हैं तो हर कोई एक अपने जो उम्मीदवार होता है जिसको वो सपोर्ट करता है तो उससे चाहता है कि ये ये कार्य जो है वो होने चाहिए, तो ऐसे कौन से कार्य हैं जो आप उम्मीद करते हैं कि भारत कौशिक आपके आप लोगों के लिए सबसे पहले कराना चाहते हैं?
जी हमारे गांव में तो एक तो गलियों की समस्या है और पानी की समस्या है, यही हमारे यहाँ समस्या है और यही हमारी तो समस्या पूरी हो जाए तो यही हमारे लिए बहुत है और यही हम तो उम्मीद करते हैं उनसे।
बिल्कुल, गलियों की समस्या है, पानी भरने की जो समस्या कि यहाँ पर हर जो यहाँ पर उम्मीदवार के समर्थक है वो भरत कौशिक को समर्थन दे रहे हैं। इनका साफ तौर पर यही कहना है कि हमें विश्वास है कि जिस तरीके से भारत पहले काम करते हुए नजर आया है वैसे ही इस बार भी जो है वो काम करेगा। उनकी कुछ ऐसी समस्याएं हैं जिनको लेकर भौंडसी गाँव हमेशा से परेशान रहा है, जैसे कि गली की समस्या, नाली की समस्या, पानी की समस्या और उसी पर जो समस्या है उनको उनसे बचने के लिए उनका जो समर्थन है वो भारत कौशिक के साथ है। भारत कौशिक को आप लोग समर्थन जो है वो कर रहे हैं, तो आखिर क्या कारण है जो भारत कौशिक को जो आप लोग सभी महिलाएं इकट्ठी हुई हैं और समर्थन दे रही हैं?
भारत एक ईमानदार, कर्मठ और जुझारू उम्मीदवार है। हमें विश्वास है कि वो इस उस पर खरा उतरेगा और उसने पहले भी बहुत अच्छे अच्छे काम किए हैं। जैसे कोविड के टाइम में लेबर का खाना तीनों टाइम पहुंचाया हाई स्कूल में और उन्हें उनके घर तक पहुंचाया है। कोविड के टाइम में कोई घर से भी नहीं निकलता था, लेकिन उन्होंने पूरे दिन मेहनत करके बहुत अच्छा काम किया था। तो हमें विश्वास है कि वो इस पे खरा उतरेगा।
आपने तो बचपन से जो है भारत को देखा होगा, तो बचपन से ही वो ऐसा सेवा भाव के उससे थे या फिर अभी ऐसा कुछ हुआ है?
नहीं, भारत बचपन से ही अपने बड़ों की भी बहुत इज्जत करता था और अच्छा काम करता था और एक पढ़ा लिखा है तो हमें विश्वास है कि वो काम अच्छा करेगा।
बिल्कुल, पढ़े लिखे होना और बचपन से ही जो है, जैसा कि मैंने आपको पिछली बार भी बताया था कि भरत कौशिक जो है उस परिवार से हैं जो अनिल पंडित जी का परिवार माना जाता है, जो कि पहले से ही जो आसपास का जो समाज है उसमें बेहद प्रसिद्ध है और हर कोई व्यक्ति जो है ये जानता है कि अनिल पंडित जी जो है उन्होंने अपने बच्चों को ऐसे संस्कार दिए हैं समाज सेवा करने के, जिससे कि वो अपने आसपास के लोगों की जो है वो मदद कर सके। और भी लोग जो है वो हमारे साथ हैं। अम्मा, अम्मा आप इतने बुजुर्ग हो, आप भी यहाँ पर समर्थन देते हुए नजर आ रहे हो, आपने भारत को बचपन से देखा होगा है ना, तो किस तरीके से बचपन में ही ऐसे थे, किस तरीके से उनकी जो परवरिश है वो हुई और आज जो है आप लोगों का मान बढ़ाते हुए वो वार्ड नंबर तीस के भावी उम्मीदवार हैं।
शुरू से बहुत अच्छा, उसने गरीबों की भी जब सामर्थ हुआ जब से गरीबों की भी बहुत मदद करता है। जहाँ भी कहीं पता पड़ गया भाई गरीब है उसको खाना नहीं मिला वहीं पहुँचाता है, गरीबों की बहुत मदद करता। उसका शुरू से बहुत अच्छा नेचर है, बहुत बढ़िया। हमारे हम तो चाहते हैं अब वो हावे हमारी भी दिक्कत कुछ मिटे।
अच्छा अम्मा, आप पहले सरपंच जो है वो हुआ करते थे जो गांव का विकास कराते थे, लेकिन अब नगर निगम बन गई है, पार्षद बनाने पड़ेंगे। अब गांव का ऐसा भी हो सकता है कि बाहर का, लेकिन आपने भरत कौशिक को जो है वो चुना है अपना पार्षद बनाने के लिए, तो उम्मीदें और क्या कुछ हैं, जो समस्याएं हैं वो क्या हैं?
समस्या तो बहुत है, देखो रास्ते नहीं है, गली नहीं है, पानी की समस्या रहती है सबके, ये सबसे ज़्यादा तो ये समस्या रहती है भाई। और बुजुर्ग है उनकी बहुत वो सेवा पानी में रहता है, ये पेंशन वेल्शन में भी बहुत सेवा पानी में रहता है।
बिल्कुल, भरत के समर्थन में यहाँ पर ये अम्मा नजर आई हैं और साफ तौर पर इनकी उम्र जो है, इनका तजुर्बा ये चीज़ बता रहा है कि भरत कौशिक जो है वो इस वार्ड नंबर तीस के लिए एक सटीक जो उम्मीदवार वो हैं, हालाँकि वो टिकट से भी दावेदारी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कर रहे हैं और आप यहाँ पर मौजूद है, भारतीय जनता पार्टी की टिकट पर दावेदारी कर रहे हैं, अगर उनको टिकट नहीं मिलती है तो भी क्या आप लोग उनके साथ खड़े हैं?
हम भारत के साथ हैं और भारत बहुत अच्छा लड़का है। भारत ने अभी स्टेडियम के यहाँ कॉलोनी कटी है, उसमें पानी नहीं आ रहा था छः महीने से, वहाँ बोर करवाया, सबको पानी पिलाया, वहाँ गर, इतनी गर्मी पड़ रही, वो बड़े परेशान थे। और हम चाहते हैं कि भारत मतलब सबकी सुने और नाम करे, गांव का भी नाम करे कि बहुत अच्छा मतलब पंडित जी निकला जो चुनाव में खड़ा हुआ।
बिल्कुल, भरत कौशिक के मान से ही इन लोगों का सम्मान है और इन लोगों का भी मान जो है वो उसी तरीके से बढ़ रहा है। बड़े बुजुर्ग भी जो है वो यहाँ पर हमारे साथ हैं, उनसे बात करेंगे। आप यहाँ पर हैं, आप भी समर्थन भरत कौशिक को कर रहे हैं, है ना? तो ये भारत को समर्थन है, उनके परिवार को समर्थन है, उनकी परवरिश को समर्थन है।
हमारे हमारे को भारत के परिवार को समर्थन है, क्योंकि भारत एक नेक लड़का है, यह काम करता है। खेल कूद में भी बच्चों को कोई चीज़ की ज़रूरत होती है जा ला के देता है, खेलते हैं बच्चे, और भी काम की ज़रूरत पड़ जाती है तो आधी रात को खड़ा हुआ रहता है काम के लिए।
आधी रात को आप लोगों के लिए। अच्छा, आप लोग समझते हैं बेहद अच्छी तरीके से एक टिकट पर चुनाव लड़ना और एक निर्दलीय चुनाव लड़ना। आप लोग भरत को टिकट के साथ समर्थन दे रहे हैं या बिना टिकट के भी समर्थन?
बगैर टिकट के।
बिना टिकट के।
हाँ जी।
अगर टिकट लेकर आते हैं,
टिकट ले आके देते तो बहुत ज़्यादा से जीतेगा।
सोने पर सुहागा।
हाँ जी।
बिल्कुल, सोने पर सुहागा तो हो ही जाएगा, लेकिन इन लोगों का साफ तौर पर यह भी कहना है कि अगर टिकट नहीं मिलती है तो क्या भरत कौशिक यहाँ से जीत कर आएगा?
जरूर जीतेगा, जरूर जीतेगा।
हम्म,
बहुत अच्छा काम करने वाला लड़का है ये, गरीबों की मदद करता है।
बिल्कुल, टिकट मिले या ना मिले, भरत कौशिक जो है वो यहाँ पर जीत हासिल करने वाले हैं। साफ तौर पर यहाँ बड़े बुजुर्ग जो है वो कहते हुए नजर आ रहे हैं। आप यहाँ पर मौजूद हैं तो आपका क्या कहना है? भरत कौशिक को कुछ कहना चाहेंगे, कुछ समस्याएं जो हैं वो बताना चाहेंगे हमारे जरिए?
देखिए, शुरू में आपने बोला था कि चुनावी अखाड़ा है, चुनावी अखाड़े में कौन आएगा और कौन जाएगा, तो आने वाला तो एक ही है, ठीक है। और रही जो है ना बात करने की, हमारा देश का नाम ही भारत है, तो समर्थन तो भारत का ही होगा, दूसरा तो कोई हो ही नहीं सकता।
बिल्कुल, हमारे देश बिल्कुल, हमारे देश का नाम भारत है तो समर्थन तो बिल्कुल जो भारत है वो ही वार्ड नंबर तीस में आगे रहेगा। आप क्या कहेंगे, भारत हमारे देश का नाम है और यहाँ वार्ड नंबर तीस ने आगाज कर दिया है कि भारत ही होने वाला है।
भारत तो भारत ही रहेगा, भारत बनेगा, हम बनाएंगे उसको।
ठीक, बिल्कुल, साफ तौर पर आप देख चुके हैं कि किस तरीके से वार्ड नंबर तीस के अंदर जी
मैडम, हमने इसको जो है एमएलए बनाना है, एमपी बनाना है। ये काम करेगा देश के लिए। अगर एमपी बन गया तो देश के लिए बहुत अच्छा काम करेगा। परिवार के लिए तो ये अभी बन रहा है, इसके लिए आगे चल के जो है बहुत बहुत आगे तरक्की करेगा।
बिल्कुल आगे तरक्की करेंगे ऐसा जो है ग्रामीणों का कहना है। बड़े बुजुर्ग यहाँ पर है, महिलाएं यहाँ पर है, आप देख सकते हैं कि बड़े बुजुर्ग यहाँ हैं, महिलाएं यहाँ पर है, युवा पीढ़ी यहाँ पर है और साफ तौर पर इन सभी ने इस चीज़ का आगाज कर दिया है कि क्योंकि हमारे देश का नाम भारत है और अगर भारत को हमारे क्षेत्र के अंदर हमारा हमारी समाज सेवा करने का, हमारी परेशानियों को हल करने का, हमारी समस्याओं को सुनने का अधिकार मिल रहा है, तो हमारा जो कैंडिडेट है, हमारा जो चुनाव है, हम जो है भारत को ही यहाँ पर सपोर्ट करने वाले हैं, चाहे टिकट मिले या फिर ना मिले, लेकिन हमारा कैंडिडेट और हमारा जो प्रतिनिधि होगा वो जो है सिर्फ और सिर्फ भारत कौशिक ही होगा। अब देखना ये होगा कि वार्ड नंबर 30 में जहां भोंडसी गांव के अंदर हम देख रहे हैं कि आखिर भारत कौशिक जो है यहाँ पर नंबर वन आए हैं। अब आगे देखेंगे कि किस तरीके की तस्वीर जो है वो रहने वाली है। आपको क्या लगता है मुझे ज़रूर बताएं। धन्यवाद।
जीतेगा भाई जीतेगा।
Vote for Bharat Kaushik.